गजेन्द सिंख शक्तावत पंच्टत्त्तु में विलीन हो गए सचेन पैलट अपने दोस्त के आखरे दर्सन के लिए पहुँचे और अंतिम संसकार में मौजूद रहे आदमी की असली कमाई नजर आती है उसके जाने के बाद वही देखने को मिला गजू बना और बंटी बना के नाम से जाने जाने वाले गजन्द सिंख शक्तावत के अंतिम विदाई में सचीन पैलेट वहां जिस तरह से मौजूद रहे ये दिखाता है कि वह अपने विधायकों के लिए अपने लोगों के लिए उनके दिल में कितना प्यार है कितना मुहबबत है लेकिन साथ ही ये सवाल भी उठा क्या मुख्यमंतरी अशोग घलोत को वहां नहीं जाना चाहिए था हाला कि मुख्यमंतरी अशोग घलोत कोरोना की वज़े से बाहर बहुत कम निकलते हैं वो कोरोना को लेकर बहुत ज़्यादा सावधानी बरतते हैं, लेकिन किरल दौरे पर जा रहे हैं कल से, कॉंग्रेस के धरने में पहुंच जाते हैं, ऐसे में अगर क्यज़निसिंग शक्तावत के अंतिम दर्शन में जाते तो अच्छा लगता, वो न गये ठीक है, कम से कम पर वल्लब नगर सीट के विधायक, उसे लेकर लोगों ने काफी आलोचना की, कि कॉंग्रेस के पर देश अध्यक्ष को ये पता नहीं है, कि वल्लब नगर सीट चित्तोरगड जिले में है, या उद्यपूर जिले में, ये गल्ती हो सकती है, लेकिन जिस तरह से बिना किसी कार के ये मौजूद रहे, अगर वहां जाते तो अच्छा लगता, हाला कि सहाड़ा में विधान सभा उप्चुनाव के तयारी के सिलसिले में रगू शर्मा चिकित्सा मंतरी वहां गए हुए थे, इसलिए राजे सरकार ने उनको वहीं से भिरवाडा से ही बगल में भेज दिय मगर अगर कॉंगरेस की पुरी टीम वहां रहती तो एक अच्छा संदेश जाता, लेकिन यहां भी अशोग गलोत खेमा और पाइलेट खेमा नजार आया, हो सकता है कि सचीन पाइलेट के बहत करीबी थी, थे इसलिए बहुत सारे कॉंगरेस के नेता चैपुर से वहां नही गए तकि उमीद करनी चाहिए कि कॉंगरेस ऐसे समय में एक जूट रहे, दूसरी तरफ यह अच्छा लगा देखकर कि सतीश पूनिया विपक्ष के नेता होते हुए भी अपने तमाम कारिकरम जो हैं एक किस जनवरी के रद कर दिये, क्योंकि वहां पर उस इलाके में एक सो कम हौल है, इसलिए इस तरह के सवाल उठ रहे हैं, क्या आपस में इतनी वैमनसिता थी कि इस तरह के कारिकरम से भी कॉंगरेस के बड़े नेता दूरी बनाए हुए हैं, जबकि उनके जो पिता जी थे, वे मेवार के बहत ताकतवर और कॉंगरेस के बड़े नेता से थे, ग मौजूद रही, एक तरह से सचीन पैलेट के जो समर्थक हैं, उनमें भी भरोसा पैदा होता है, कि सचीन पैलेट हर घड़ी में, हर समय में उनके साथ मौजूद रहेंगे.